आप सभी बच्चों का आज की कक्षा में स्वागत है। सभी को मेरा सुप्रभात। आज हम हमारे पाठ भक्ति आंदोलन और सूफी परंपरा को नवीन भक्ति पंथ के साथ आगे बढ़ा रहे हैं। इसके अंदर हम उत्तरी भारत के हिंदू समाज में जो कुरीतियाँ फैली हुई थी, उत्तरी भारत में जो ब्राह्मणवादी जो विचार थे, कौन से विचार थे? ब्राह्मणवादी विचार थे, उनका विरोध किया जा रहा था। उनका क्या किया जा रहा था? विरोध किया जा रहा था। उस विरोध में क्या-क्या चीज़ें शामिल थी, क्यों इनका जन्म हुआ, उसके रीजंस मैं बता रहा हूँ आपको यहाँ। कारण, वो कौन से कारण थे? फर्स्ट तो था हिंदू धर्म का पतन हो गया था। जो हिंदू धर्म जिसके अंदर कोई भी कुरीतियाँ नहीं थी, ब्राह्मणों ने उसके अंदर इतने यज्ञ पाखंड पैदा कर दिए कि हिंदू धर्म धीरे धीरे पतन की तरफ अग्रसर हो गया। दूसरा था यज्ञ बहुत महंगे थे, एक आम व्यक्ति अपनी धार्मिक भावना को संतुष्ट नहीं कर पाता था। संस्कृत भाषा कठिन थी, जो वेद लिखे गए थे वो कठिन भाषा में लिखे गए थे। शूद्रों को वेद पढ़ने की अनुमति नहीं थी, या हम कह सकते हैं कि शूद्र शिक्षा नहीं ग्रहण कर सकते थे। इसके साथ साथ नंबर पाँच, महापुरुषों का जन्म हुआ, जिसमें तुलसीदास, कबीरदास, नानक, रैदास, चैतन्य महाप्रभु, सूरदास, दादू दयाल, मीराबाई, इन महापुरुषों और स्त्रियों का यहाँ पर जन्म हुआ, जिसने जो भाई आडंबर थे उनका विरोध किया। छठा, जाति पाति थी। इस कारण उत्तरी भारत के अंदर एक सरल धर्म की जरूरत थी, और वो सरल धर्म किससे आया था? नवीन भक्ति पंथ से। इस हमारे पाठ के अंदर हम तीन व्यक्तियों का अध्ययन करेंगे जिन्होंने इस नवीन पंथ को भारत के अंदर प्रस्तावित किया, उसका वो प्रचारित किया। पहला व्यक्ति है हमारे पास कबीर, दूसरा व्यक्ति है हमारे पास गुरु नानक और तीसरी हमारे पास महिला है मीराबाई। इन लोगों ने किस प्रकार भक्ति के द्वारा ईश्वर को पा लेने की अवधारणा का सूत्रपात किया कि आप भक्ति करके बिना किसी बाह्य आडंबर के, बिना किसी तीर्थ यात्रा पर जाए, बिना किसी वेद का पाठ किए, बिना यज्ञ किए आप किसको प्राप्त कर सकते हैं? ईश्वर को प्राप्त कर सकते हैं। तो जो परिस्थितियां नए जो संत कवि आए, ये जो संत थे इनकी एक खास बात थी, ये कविताओं की भी रचना करते थे, गायन करते थे। कबीर के शब्द आज भी प्रसिद्ध हैं, कबीर की साखियां आज भी प्रसिद्ध हैं, मीराबाई के भजन आज भी लोग गुनगुनाते हैं। स्मरण की व्यवस्था गुरु नानक के द्वारा जो की गई थी, सिमरन, स्मरण या सिमरन, ये आज भी प्रयोग में लाया जाता है। तो हम बात करेंगे इस नवीन भक्ति पंथ के अंदर की जो नवीन जो सामाजिक परिस्थितियां जो पैदा हो रही थी, विचार जो आ रहे थे, संस्थाओं के साथ स्पष्ट और सांकेतिक दोनों किस्म के संवाद इन लोगों ने क्या है कायम किए, संकेत भी बताए उन्होंने। इस काल के तीन प्रमुख प्रभावकारी व्यक्तियों पर दृष्टिपात कर हम देखेंगे कि इन संवादों को किस भांति अभिव्यक्ति मिली। तो सबसे पहला जो हमारे पास यहाँ पॉइंट आ रहा है वो आ रहा है देवीय वस्त्र की बुनाई। देवीय वस्त्र की बुनाई से संबंध यहाँ था कि जिन देवताओं के बारे में बढ़ा चढ़ा के, के ब्राह्मणों ने जो प्रचारित किया, उन देवताओं के लिए एक अलग से कबीर ने अपनी विचारधारा को पैदा किया और लोगों के अंदर प्रचारित किया। उसने अपने शब्दों की, उस समय के देवियों की जो बाह्य आडंबर थे उनका विरोध किया। उसके बारे में हम जानेंगे। तो उसके बारे में जानने से पहले हम जानेंगे कि कबीर था कौन। कबीर के जन्म के बारे में हमें कोई भी इतिहास में ऐसा साक्ष्य नहीं मिलता जिसके ऊपर हम पूर्णतः विश्वास कर सकें। फिर भी हमें ये पता लगता है कि एक विधवा ब्राह्मणी ने इनको पैदा किया था। किसने पैदा किया था? एक विधवा ब्राह्मणी ने। और लोक लाज से बचने के लिए, किससे बचने के लिए? लज्जा से बचने के लिए लहर तारा नामक एक तालाब था, उस तालाब के पास वो अपने इस बच्चे को क्या कर गई? छोड़ गई। अपने बच्चे को छोड़ गई और उस तालाब के ऊपर हर रोज नीरू और उसकी पत्नी नीमा, ये दोनों जुलाहे थे। अपने वस्त्रों को, अपने सूत को वहां पर धोने के लिए आते थे। इन्होंने उस बच्चे को जब देखा तो वो उनकी कोई संतान नहीं थी, तो उन्होंने इनका लालन पालन करने के लिए वो इसे कहाँ पर ले आए, घर में। तो इतिहास में हमें पता लगता है कि इनका जो जन्म है वो 1425 ईस्वी में हुआ। ये एग्जैक्ट डेट नहीं है हमारे पास, लेकिन ऐतिहासिक जो साक्ष्य उसके आधार पर हमें ये पता लगता है कि इनका जो जन्म है वो कब हुआ था, 1425 ईस्वी में हुआ। और इनकी मृत्यु ठीक एक सौ बाईस, एक सौ बीस वर्ष बाद, सॉरी कितने वर्ष बाद, 120 वर्ष की आयु में इनका देहांत हो गया, यानी कि सोलह सौ, सॉरी पंद्रह सौ पैंतालीस ईस्वी में, पंद्रह सौ पैंतालीस ईस्वी में इस व्यक्ति का क्या हो जाता है, देहांत हो जाता है। और उस स्थान का नाम है मगहर। क्या नाम है उसका? मगहर। कई बार आ जाता है ये कि कबीर की समाधि कहाँ है, कबीर की समाधि कहाँ पर है? मगहर के अंदर है। तो कबीर ने जब समाज में व्याप्त बुराइयों को देखा तो एक खास बात थी, ये बिल्कुल अनपढ़ थे। कबीर क्या थे? अनपढ़ थे, और वो अपने लिए एक दोहा गाते थे। क्या दोहा गाते थे? मसी मसी कागज छुओ नहीं हाथ, मसी कागज छुओ नहीं हाथ, कलम, मसी कागज छुओ नहीं हाथ, कलम, दोबारा रिपीट कर देता हूं बेटा इसको मैं, मसी कागद छुओ नहीं, छुओ नहीं, कलम गयो नहीं हाथ। कि मैंने अपने जीवन में मसी, मैंने कागद, कागज छुओ छुआ नहीं, कि मैंने अपने जीवन में कभी भी कागज को छुआ नहीं और कलम, कलम को कभी भी क्या नहीं किया, ग्रहण नहीं किया, किसमें, हाथ में। इससे ये स्पष्ट होता है कि कबीर बिल्कुल क्या था, अनपढ़ था। निरा अनपढ़ के लिए भी इसमें यूटिलाइज किया जाता है।
अब हम कबीर के विचारों के बारे में यहाँ पर पढ़ेंगे। आप देखिए, चौदहवीं शताब्दी और पंद्रहवीं शताब्दी में पृष्ठभूमि में उभरने वाले संत कवियों में अप्रितम थे। इतिहासकारों में इनके जीवन और काल के अध्ययन उनके काव्य और बाद में लिखी गई जीवनियों के आधार पर किया है। कबीर खुद अनपढ़ थे, कुछ लिख नहीं सकते थे, तो फिर किसने लिखा? तो कबीर के जो अनुयायी थे उन्होंने लिखा। कबीर के अनुयायी कौन थे? एक तो थे कबीर पंथी। कबीर के मरने के बाद उन्होंने कबीर की जितनी भी साखियां उनके शब्द थे उनको संकलित किया और उस ग्रंथ का नाम लिखा उन्होंने बीजक। एक तो हमारे पास स्रोत ये है, कौन सा स्रोत था हमारे पास? बीजक, ये आपके सामने है। सेकंड जो हमारे पास जो स्रोत था वो कौन सा था? दादूपंथी जो लोग थे, जो कबीर के अनुयायी थे, उन्होंने जो शब्द लिखे, ये राजस्थान के थे। कहाँ के थे? राजस्थान के। उसने जो रचनाएं की दादूपंथियों ने, उनका संबंध किससे है? कबीर से है। और तीसरा हमारे पास आ जाता है आदि ग्रंथ, आदि गुरु ग्रंथ साहिब, ये सिखों का जो है ग्रंथ है, इसमें भी कबीर के शब्द लिखे गए हैं। हमारे पास ये तीन चीज़ें हैं जिनसे हमें कबीर की जो काव्य रचना है, जो वो मौखिक रूप में गाता था, जिसे उसके मरने के बाद उसके अनुयायियों ने लिखित रूप दिया। ये देख लीजिए, कबीर की जो बानी है, यानी कि वाणी, बानी का मतलब यहाँ क्या है? कबीर की वाणी तीन विशिष्ट किंतु परस्पर व्याप्त परिपाटियों में संकलित हैं। एक तो है कबीर की बीजक, जो वाराणसी और उत्तर प्रदेश के स्थान पर संरक्षित है। दूसरी जो ग्रंथावली है उसका संबंध राजस्थान के दादूपंथियों से है। और इसके अतिरिक्त जो तीसरा है वो आदि ग्रंथ साहिब में संकलित है। लगभग सभी पांडुलिपि संकलन कबीर की मृत्यु के बाद किए गए, क्योंकि कबीर खुद तो लिख नहीं सकता था। इसके बाद में इसके पदों को क्या किया गया? संग्रहित किया गया, बंगाल में, गुजरात में और महाराष्ट्र जैसे क्षेत्रों में मुद्रित किया गया। कबीर जो अपनी रचनाएं जो कहते थे वो अपनी भाषा और बोलियों में ही कहते थे, और इसमें निर्गुण कवियों की खास बोली जो है संत भाषा की थी। तो हमने दो गुण पढ़े थे, निर्गुण और सगुण, तो दोनों का मैंने आपको अंतर करके बताया था। तो सगुण का जो विचारधारक था तुलसीदास, निर्गुण का किस क्या बताया था? कबीरदास। तो उन्होंने उल्टबासियां लिखी हैं। उल्टबासियां का मतलब जो उसने रचनाएं की थी, उसने बाह्य आडंबरों के ऊपर क्या किया था? कटाक्ष किया था। उस कटाक्ष को क्या कहा जाता है? उल्टबासी। उल्टबासी का मतलब एक दो मैं बताता हूं आपको, जैसे देखिए, पत्थर पूजे हरि मिले, तो मैं पूजूं पार, ताकि तो चाकी भली, पीसी खाए संसार। ये उल्ट बासी थी, इसमें क्या था, मूर्ति पूजा के ऊपर व्यंग्य किया। ये उल्टा है, जब हम इसको पढ़ेंगे तो हमें लगता है कि ये देखो कैसा उल्ट बातें जो है कही जा रही हैं। उसने कहा कि पत्थर पूजे हरि मिले, कि पत्थर पूजने से अगर हरि मिलता है, भगवान मिलता है, तो मैं किसको पूजूंगा? पहाड़। पहाड़ का, यहाँ पहाड़ का मतलब है पहाड़, कि मैं पहाड़ को पूजना शुरू कर दूंगा, फिर मुझे बहुत जल्दी मिलेगा। फिर उसने कहा कि ताकि तो इसकी तो चाकी भली, इस पत्थर की तो चाकी ही भली है जिससे सारा संसार क्या करता है, पीस कर खाता है। ऐसे था उलटबासी। नेक्स्ट देखिए आप इसमें, इस एक का भी अर्थ मैं आपको बताऊंगा। यहां केवल जय फूलिया फूल बिन और समंदरी लागी आग, कि समंदर के अंदर क्या लग गई है आग, लेकिन क्या यह संभव है कि समंदर में आग लग सकती है? पानी में कभी भी आग नहीं लग सकती। दूसरा इसमें केवल जय फूलिया फूल बिन, इस पूरे दोहे का अर्थ मैं आपको यहां समझाने का प्रयत्न कर, करता हूं। ये पूरा दोहा था हदी छोड़, हदी छोड़ बेहदी गया, हदी छोड़ बेहदी गया, हुआ निरंतर बास, हुआ निरंतर बास। आगे ये क्या कहता है, केवल, केवल जय फुल्या फूल बिन, यही लाइन आई हुई है हमारे पास, फूल बिन को निरसी, को निरसे दास। यहां ये क्या बताना चाहता है कि हदी छोड़, कि मैं ससीम को छोड़ के, हदी का मतलब क्या होता है, जो हद में रहे, ससीम को छोड़ के बेहदी, बेहदी का मतलब होता है कि असीम में चला गया हूं। मैं थोड़े को छोड़ के, हद वाले को छोड़ के किसमें चला गया हूं, असीम में चला गया हूं, जिसका कोई भी ठोर ठिकाना या जिसका कोई भी अंत नहीं है, और मैं उसमें क्या कर रहा हूं, निरंतर वास कर रहा हूं। मेरा उस शाश्वत ईश्वर में क्या हो गया है, वास हो गया है। और मुझे ऐसा लगता है, कैसा लगता है कि केवल फूल्या फूल बिन, कि वहां पर बिना ही फूल के एक कमल खिल गया है।
वहां बिना ही फूल के मुझे एक कमल खिला हुआ क्या है, दिखाई दे रहा है। और उसको तो केवल निरसे दास, निरसे दास का मतलब है निजी दास, उसे तो केवल भगवान का निजी दास ही देख सकता है और वो खिला हुआ फूल बिना कमल के मुझे दिखाई दे रहा है। ये विरोधाभास होते थे उसकी वाणी में। तो इस जैसी अभिव्यंजनाएं कबीर की रहस्यवादी अनुभूतियों को दर्शाती है। एक बहुत बड़े रहस्य के बारे में कबीर बताते थे और रहस्य किसका था? ईश्वर का। कबीर की जो वाणी थी उसकी एक विशेषता और भी थी, वो परम सत्य को वर्णित करते थे। ये भी ये परम सत्य ही है, क्योंकि बिना फूल के तो फूल कौन खिला सकता है? वो ईश्वर ही खिला सकता है, वही हमें क्या कर सकता है, दिखा सकता है। तो ये व्यक्ति अपने उस सत्य को अल्लाह, खुदा, हजरत, पीर कहते थे। वेदांत दर्शन से ये प्रभावित थे और सत्य को क्या कहते थे? अलख, निराकार, ब्रह्मन और आत्मन कहकर संबोधित करते थे। कबीर कुछ और शब्द पदों का इस्तेमाल करते थे, जैसे शब्द है शून्य, यह अभिव्यंजनाएं उसने कहाँ से ली थी? योगी परंपराओं से ली थी। एक बहुत ही ज्यादा योग्यताशील प्राणी था इस धरती पे, अनपढ़ होते हुए भी। कैसे होते हुए भी? अनपढ़ होते हुए भी। ये देखिए, उसने अपनी कविताओं में इस्लामी दर्शन के एकेश्वरवाद और मूर्ति भंजन का समर्थन किया और हिंदू धर्म के बहुदेववाद और मूर्ति पूजा का खंडन करती हुई कविताएं लिखी। वो मैंने अभी बताई कि पत्थर पूजने से हरि मिले तो मैं क्या पूजने लग जाऊंगा, पहाड़ पूजने लग जाऊंगा। अब हम ये जानने का प्रयत्न करते हैं क्या ये कविताएं कबीर द्वारा रची गई, ये तो कहना बहुत मुश्किल है, क्योंकि हमने पहले बता दिया कि उसने खुद कहा है कि मसी कागद छुओ नहीं, कमल गयो नहीं हाथ की। मैंने ना तो कभी कागज को छुआ है और ना ही मैंने कभी कलम को हाथ में लिया है। तो हमें ये पता लगता है कि जो विषय वस्तु हमारे पास है, इसकी जो भाषा शैली, उसके आधार पर हमें लगता है कि ये कबीर के पद जो है वो कौन से हैं। कबीर समृद्ध परंपरा इस तथ्य का द्योतक है कि कबीर पहले और आज भी उन लोगों के लिए प्रेरणा का स्रोत है जो सत्य की खोज में रूढ़िवादी जो विचार हैं उसका क्या करते हैं, खंडन करते हैं। रूढ़िवादी जो धार्मिक जो विचार है, धार्मिक जो सामाजिक संस्थाएं हैं, विचार है, व्यवहार को प्रश्नवाचक दृष्टि से देखते हैं। कबीर के जो विचार वो संभवतः अवध प्रदेश जो उत्तर प्रदेश में है उसकी सूफी और योगी परंपरा के साथ हुए संवाद और विवाद के माध्यम से ही आए होंगे। कबीर की विरासत पर अनेक गुटों ने दावा किया जो उन्हें याद करते हैं और आज भी कर रहे हैं। आज भी बहुत से ऐसे संस्थाएं बनी हुई है जो कबीर के नाम से अपनी संस्थाएं चलाती हैं। तो यह तथ्य इस बात से उजागर होता है कि इस विषय पर आज भी विवाद है कि वो जन्म से हिंदू थे या मुसलमान। अब जन्म से हिंदू थे या मुसलमान, अब अभी आपको बताएं कि ब्राह्मणी ने इनको पैदा किया और मुस्लिम परिवार के जुलाहे ने जो है, जिसने अभी अपना धर्म परिवर्तित किया था, मुस्लिम बना था, उसने इसका पालन पोषण किया।
जो सत्रहवीं शताब्दी यानी कि उसकी मृत्यु के 200 वर्षों बाद लिखी गई थी। वैष्णव जो परंपरा की जो जीवनियां है उसमें कबीर को जन्म से क्या बताया गया है? हिंदू कबीरदास। तो ये हमारे पास तय हो गया कि जब उसका जन्म होता है कब? 1425 में, जब उसको तालाब के किनारे छोड़ा जाता है तो एक हिंदू महिला उसको छोड़ के जाती है जो जुलाहे थे। उसका पालन पोषण कौन करता है? गरीब मुसलमान परिवार में जो जुलाहे थे और कुछ समय पहले इस्लाम धर्म के अनुयायी बने थे। इन जीवनियों में यही बताया जाता है कि कबीर को भक्ति का मार्ग दिखाने वाले रामानंद थे, लेकिन ये बात जब हजम नहीं होती है, ये बात किसी के गले उतरती नहीं है। क्यों नहीं उतरती उसका मैं रीजन बताता हूं। अब आप देखिए, रामानंद का जो जन्म है, रामानंद का जन्म कब हुआ था, कौन बताएगा मुझे? बारह सौ निन्यानवे ईस्वी में। रामानंद का जन्म कब होता है? बारह सौ निन्यानवे में। और अभी कबीर का जन्म मैंने कब बताया था आपको? चौदह सौ पच्चीस में। क्या पॉसिबल है कि रामानंद के शिष्य कबीर हो सकते हैं? क्योंकि फिर तो रामानंद को जो है कई वर्षों तक जो जीवित रहना पड़ेगा, तो ये हम स्वीकार नहीं कर सकते हैं। इन दोनों के जन्म और मृत्यु के बीच में इतना अंतर है कि ये स्वीकार नहीं किया जा सकता कि कबीर के गुरु कौन थे, रामानंद थे। देखिए, कबीर और रामानंद का समकालीन होना मुश्किल प्रतीत होता है जब तक उन्हें बहुत बड़ी आयु यानी कि लंबी आयु ना दी जाए। अतः वे परंपराएं जो दोनों को जोड़ती है वो हम स्वीकार नहीं कर सकते। बाय एग्जाम्पल मैंने आपको यहाँ प्रूव करने का प्रयत्न किया है कि जो रामानंद है उसका जन्म बारह सौ निन्यानवे ईस्वी में हुआ, जबकि रा कबीरदास का जन्म था वो चौदह सौ पच्चीस में था। करीबन करीबन आप देखेंगे तो सवा सौ वर्षों का अंतर है इनके बीच में। किंतु उनसे यह अवश्य पता चलता है कि कबीर की जो विरासत है बाद की पीढ़ी के लिए बहुत ज़्यादा क्या थी, इम्पोर्टेंट थी, और आज भी उनके विचार पूरे विश्व में फैले हुए हैं, लोग उसके शब्द आज भी सुनते हैं। उसके बाद हमारे पास सेकंड जो व्यक्ति है वो आ जाता है गुरु नानक। गुरु नानक का जो जन्म है वो चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी के अंदर कहाँ पर हुआ था? एक हिंदू व्यापारी परिवार था और वो स्थान था ननकाना, जो आजकल रावी नदी के किनारे है और कहाँ पर स्थित है? पंजाब, जो पाकिस्तान में चला गया है वहाँ पर है। छोटी सी आयु में इसका विवाह हो गया था, लेकिन इसने अपना बहुत ज़्यादा समय क्या था, सूफी संतों के बीच में बिताया। और ये कई बार प्रश्न आ जाता है कि उस सिख व्यक्ति का नाम बताइए, सिख धर्म के धर्म गुरु का नाम बताइए जिसने सिख धर्म की स्थापना से पहले जो है सूफी था, तो वो कौन था? गुरु नानक देव। इसने अपना जो संदेश है वो भजनों और उपदेशों में निहित किया था।
और इसकी मृत्यु के बाद इस इस व्यक्ति ने भी किसका विरोध किया? यज्ञों का विरोध किया, अनुष्ठानों का विरोध किया, मूर्ति पूजा का, कठोर तप का। और यहाँ तक कि उसने हिंदू और मुस्लिम धर्म ग्रंथों को भी क्या कर दिया? नकार दिया। गुरु नानक ने अपने पूर्ण रब का कोई भी लिंग या आकार नहीं है, ये भी कौन सी भक्ति में विश्वास करते थे? निर्गुण में। आपने देखा होगा कोई भी सिख धर्म का व्यक्ति आपको मूर्ति पूजा करता हुआ नहीं नजर आएगा। उसने सरल उपाय बताया था एक ईश्वर का कि स्मरण करना, उसके नाम का जाप करना, और इसीलिए उन्होंने पंजाबी भाषा में शब्द लोगों के माध्यम में रखे। और बाबा गुरु नानक जब यह शब्द अलग अलग रागों में गाते थे तो उसका एक सेवक था मर्दाना रबाब, यानी कि हम ये कह सकते हैं कि ढोल बजाता था, उसका साथ देता था। गुरु नानक ने अपने अनुयायियों को एक समुदाय में संगठित किया था और इस उपासना को संगत के नियम निर्धारित किए थे। संगत बोलते थे इस समुदाय को, क्या बोला जाता था? संगत। उसका एक सामूहिक पाठ होता था और उन्होंने अपने अनुयायी अंगद को इसके गुरु पद पर आसीन किया और इस परिपाटी का पालन कितने वर्षों तक होता रहा? 200 वर्षों तक। और सिख धर्म का जो संस्थापना करने का कोई भी मुख्य उद्देश्य गुरु नानक का नहीं था। वो किसी भी पंथ का की स्थापना नहीं करना चाहते। देखिए गुरु नानक किसी भी नवीन धर्म की स्थापना नहीं करना चाहते थे, किंतु उसकी मृत्यु के बाद उसके अनुयायियों ने उनके आचार व्यवहार को संगठित कर हिंदू और मुस्लिम दोनों से एक पृथक धर्म जो है धर्म जो है क्या किया, निश्चित किया। और इनके जो पांचवें गुरु हैं अर्जुन देव सिंह, ये पूछा जाता है बहुत बार कि प्रथम गुरु कौन था? गुरु नानक। दूसरा कौन था? अंगद। पांचवा कौन था? गुरु अर्जुन देव, जिसने बाबा गुरु नानक और उससे पहले के चार उत्तराधिकारी बाबा फरीद, रविदास और कबीर तीनों की वाणी से आदि ग्रंथ साहिब का संकलन किया। और इसको क्या बोला जाता है? गुरबाणी। किसको कहा जाता है गुरबाणी? कि अर्जुन देव ने गुरु नानक देव और उसके चार उत्तराधिकारी बाबा फरीद, रविदास और कबीर की वाणी से एक ग्रंथ का संकलन किया जिसका नाम था आदि ग्रंथ साहिब, और इसी को गुरबाणी कहा जाता है और ये अनेक भाषाओं में रची गई। उसके बाद जो दसवें गुरु थे गुरु गोविंद सिंह, उसने नवे गुरु तेग बहादुर की रचनाओं को भी इसमें क्या कर दिया? शामिल। और उसके बाद इस ग्रंथ का नाम पड़ा गुरु ग्रंथ साहिब। उसके बाद गुरु गोविंद सिंह ने सिखों की रक्षा के लिए खालसा पंथ की स्थापना की थी, जिसका निर्माण हुआ था सोलह सौ निन्यानवे ईस्वी में। कब किया था? सोलह सौ निन्यानवे ईस्वी में। और इसके पांच प्रतीक होते थे जिसको हम पांच कै कहते हैं। पांच कै का मतलब सबसे पहला केस, कृपाण, कच्छ, कंगा और लोहे का कड़ा। ये पांच कै धारण करता था, वही व्यक्ति क्या कहलाता था? सच्चा सिख। और खालसा पंथ की नींव रखी थी उसने अंग्रेजों को भारत का जो हिंदू धर्म का विरोध कर रहे थे उसको खत्म करने के लिए। एक सैन्य बल था ये। कई बार आ जाता है पर्सन खालसा पंथ पर, नोट लिखें। उसके बाद में थर्ड जो व्यक्तित्व हमारे पास आता है वो आता है मीराबाई के रूप में, जो मेड़ता का जो शासक था उसकी क्या थी? बेटी थी।
और इसका विवाह उसके पिताजी ने इच्छा के विरुद्ध सिसोदिया कुल में कर दिया। इसने अपनी पत्नी की पत्नी की जो है आज्ञा बिल्कुल भी नहीं मानी और एक पत्नी और माँ के परंपरागत दायित्वों को निभाने से इनकार कर दिया। जो सामाजिक दायित्व थे उनका निर्वहन करने से मना कर दिया और विष्णु के अवतार श्री कृष्ण की उपासिका बन गई। और ससुराल वालों ने उसे विष देने का प्रयास भी किया और राजभवन से निकल कर के वो कहाँ चली गई? कहाँ निकल कर के चली गई? घुमक्कड़ जो है गायिका बन गई। और अपने अंतर्मन की भाव प्रवणता उसने किसके ज़रिए निकाली? अनेक गीतों के ज़रिए। और मीराबाई के जो गुरु थे वो कौन थे? रेदास थे, जो एक चरमकार थे, चमार थे। इसे पता चलता है कि मीरा ने जातिवादी समाज की रूढ़ियों का भी उल्लंघन किया। और माना जाता है कि अपने पति के राजमहल के ऐश्वर्य को त्याग कर उन्होंने विधवा के सफ़ेद वस्त्र और संन्यासी के जोगिया वस्त्र धारण कर लिए। मीराबाई के आसपास अनुयायियों का कोई भी जमघट नहीं है, उन्होंने किसी निजी मंडली की नींव नहीं डाली, परंतु आज भी सदियों से उसके जो गीत है वो प्रेरणा का स्रोत है। आज भी महिलाएँ जो है उन गीतों को गाती है, खास करके गुजरात और राजस्थान की गरीब महिला जिन्हें नीच जाति का समझा जाता है, वो आज भी इनके गीतों को क्या करती है, गाती है। उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट पॉइंट आता है वो आता है धार्मिक परंपराओं के इतिहास का पुनर्निर्माण। हम कैसे पुनर्निर्माण करते हैं? या तो हमें कोई मूर्ति मिल जाती है उससे, या कोई स्थापत्य है जो इमारत मिल जाती है, कोई मस्जिद है, कोई मंदिर है, उससे जो है हम इसका निर्माण करते हैं। या फिर हमें, हम किससे निर्माण कर सकते हैं? किसी धर्मगुरु ने कोई कहानी बताई, जैसे गुरु नानक की होगी, कबीरदास की है, मीराबाई की है। देवीय स्वरूप को समझने के को उत्सुक स्त्री और पुरुषों द्वारा जो काव्य रचनाएँ लिखी हैं, तुलसीदास ने लिखी है रामचरितमानस, कबीरदास की बीजक है, मीराबाई के गीत हैं। तो जैसा कि हमने देखा था अध्याय एक और चार में कि मूर्तिकला और स्थापत्य कला का हम इस उद्देश्य के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं जब हम उसके संदर्भ को अच्छी तरीके से समझें। इन आकृतियों और इमारतों को बनाने, उनका इस्तेमाल करने वालों के विचार, आस्थाओं और आचारों को भी हमें समझना पड़ता है कि जिस आदमी ने उस इमारत का निर्माण किया, उस इमारत के पीछे, निर्माण के पीछे उसके विचार क्या थे, उसकी आस्थाएँ क्या थी। तो धार्मिक विश्वासों से संबंधित साहित्यिक परंपराओं के बारे में क्या कहा जा सकता है? यदि हम इस अध्याय में वर्णित स्रोत पर दृष्टिपात करें तो देखेंगे कि उनमें काफ़ी विविधता है। वे कई भाषाओं और शैलियों में लिखे गए हैं। कुछ स्रोत क्या है, सरल है, कुछ स्पष्ट भाषा में है, जैसे कि बसवन्ना के वचन, जबकि कुछ अलंकृत फारसी में लिखे गए हैं। सम्राटों के फरमान। प्रत्येक किस्म के मूल पाठ को समझने के लिए तरह तरह का हमें क्या चाहिए, कौशल चाहिए, तभी हम उसको समझ सकते हैं। और प्रत्येक विधि की शैली और शैलियों के सूक्ष्म अंतरों को पहचानना भी क्या है, पड़ता है, तब जा कर के हम किसी भी इतिहास को लिख सकते हैं। इसी के साथ ये अध्याय हमारा समाप्त होता है। Thanks to all of you. Thank you बेटा।